क्या हार्दिक पांड्या को लेकर बीसीसीआई बायस्ड है? क्या ईशान किशन के साथ जो हो रहा है वो जायज है? हार्दिक पांड्या इस वक्त अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं आईपीएल के लिए और ईशान किशन को लेकर यह खबर आ रही है कि अब बीसीसीआई जिस तरीके का ईशान किशन का रवैया रहा है उसको देखते हुए एक स्ट्रिक्ट एक्शन ले सकता है और बहुत सारे प्लेयर्स के लिए यह मैंडेटरी कर सकता है कि आईपीएल में जाने से पहले उन्हें रणजी के मैचेस खेलने होंगे। लेकिन क्या ये जो कंडीशन है ये हार्दिक पांड्या के लिए भी है? क्योंकि हार्दिक पांड्या को लेकर तो ये खबरें आ रही हैं कि वो अभी इंजर्ड है, अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं आईपीएल के लिए, और ईशान किशन हार्दिक ब्रदर्स के साथ यानी पांड्या ब्रदर्स के साथ, हार्दिक पांड्या के साथ किरण मोरे स्टेडियम में प्रैक्टिस कर रहे हैं और उनको लेकर यह खबर आ रही है कि कुछ दिन पहले राहुल द्रविड़ ने कहा था कि उन्हें रणजी के अपने मैचेस खेलने होंगे अपनी स्टेट की तरफ से, तो फिर हार्दिक पांड्या के लिए ये क्यों नहीं कहा जा रहा? अब देखिए, पिछले काफी समय से अगर आप ईशान किशन को देखेंगे तो ईशान किशन के साथ जो टीम इंडिया में हो रहा है वो भी बहुत ज्यादा जस्टिफाइड लगता नहीं। क्यों? क्योंकि साल 2013 का आपको एशिया कप याद होगा। उस एशिया कप में पाकिस्तान के खिलाफ जब टीम इंडिया लड़खड़ाई थी तो ईशान किशन ही वो बल्लेबाज थे जिन्होंने भारतीय पारी को संभाला था हार्दिक पांड्या के साथ मिलकर। और इसके बाद वर्ल्ड कप से पहले जो टी ट्वेंटी की सीरीज हुई, जो ऑस्ट्रेलिया के साथ जो सीरीज हुई ओडीआई की, उसमें भी ईशान किशन को बहुत ज्यादा मौके नहीं मिले। वर्ल्ड कप में एक दो मैचेस में ही मौके मिले, उसके बाद बहुत ज्यादा मौके उनको मिले नहीं। जब शुभमन गिल इंजर्ड हुए थे तो उनकी जगह ईशान किशन को मौका मिला, लेकिन क्योंकि ये कहा जा सकता है वर्ल्ड वर्ल्ड कप काफी क्रूशियल था भारत के लिहाज से और ईशान किशन एक दो मैचेस में अपने आप को प्रूव नहीं कर पाए, इसलिए शायद नहीं मौके मिले। लेकिन उसके बाद वर्ल्ड कप खत्म होने के बाद जो टी ट्वेंटी सीरीज हुई थी ऑस्ट्रेलिया के साथ, उसमें भी सिर्फ तीन मैचेस में ही हार्दिक पांड्या को मौका मिला और इसके बाद शुरू हो गया साउथ अफ्रीका का दौरा। साउथ अफ्रीका के दौरे में ईशान किशन ने अपना नाम वापस ले लिया और नाम वापस लेने के बाद <laughs> टेस्ट सीरीज से टेस्ट सीरीज से नाम वापस लेने के बाद उन्होंने कहा कि मैं मुझे मेंटली मैं थक गया हूं, मैं नहीं खेल पाऊंगा। जब वो भारत लौटे तो उन्हें केबीसी में देखा गया, दुबई में पार्टी करते हुए देखा गया और इन सब चीजों को लेकर एक स्टेटमेंट राहुल द्रविड़ की तरफ से भी आया कि अगर उन्हें आईपीएल खेलना है तो उन्हें रणजी के भी अपने मैचेस खेलने पड़ेंगे। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि आखिर सिर्फ ईशान किशन को लेकर ही ये जो इतना ज्यादा खबरें हैं वो क्यों आ रही है, क्यों प्रेशर माउंट किया जा रहा है उनके ऊपर रणजी खेलने को लेकर? इसमें हार्दिक पांड्या भी तो है। हार्दिक पांड्या को लेकर ये बातें क्यों नहीं कही जा रही कि उन्हें आईपीएल से पहले रणजी के मैचेस खेलने होंगे? और यही वजह है कि बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि बीसीसीआई की तरफ से हार्दिक पांड्या को फेवर दिया जा रहा है, जबकि ईशान किशन के साथ ऐसा नहीं है। ईशान किशन के ऊपर प्रेशर माउंट किया जा रहा है, उनके ऊपर दबाव बनाया जा रहा है। अब आपको क्या लगता है इस पूरी खबर के बारे में? क्या वाकई बीसीसीआई ईशान किशन को लेकर थोड़ा प्रेशर बना रही है उनके ऊपर, और क्या हार्दिक पांड्या को लेकर बीसीसीआई बायस्ड है? इस बारे में आप क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय जरूर बताएं।